नमस्कार पश्चिम मंगाल के आदने मुख्यमंत्री सूसरी ममता जी केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी मन्सुक माडविया जी सुभाज सरकार जी सांतनु ठाकूर जी जौन बरला जी नितिष्ट प्रामाणिक जी नेता अर्तिपक्ष सुवेंदू अधिकारी जी सी एन सी आई कौलकता की गवर्निंग बाड़ी के सदस्चगान हेल्ड सेक्टर से जुड़े सभी कर्मट साथी अन्य महनुभाव देवी और सज्जनों देश के हर नागरिक तक उत्तम स्वास्त सुविधाय पहुचाने के राष्ट्रिय संकल्पों को मजबूत करते हुए आज हमने एक और कदम बढ़ाया है चितरंजन नेशनल कैंसर इंस्टिटूर का ये दूसरा कैंपस पर्ष्चिम मंगाल के अनेकों नागरिकों के लिए बड़ी सुविधा लेकर आया है इससे विशेज रुप से उन गरीब उन मद्यंबर्ग परिवारों को बहुत राहत मिलेगी जिनका कोई अपना कैंसर से मुकाबला कर रहा है कैंसर से जुड़ा इलाच इससे जुड़ी सरजरी और थेरेपी अब कुलकता के इस आधुनिक अस्पताल की वज़र से भी और सुलब हो जाएगी साथियों आज ही देश ने एक और महत्वपून पड़ाव को पार किया है साल की शुरुआत देश ने पंदरा से अठारा साल की उमर के बच्चों के लिए वैक्सिनेशन से की थी वही आज साल के पहले महने के पहले हपते में भारत एक सो पचास करोड वन पॉइंट फाइव बिलियन वैक्सिन डोजिस का एतिहासिक मुकाम भी हासिल कर रहा है एक सो पचास करोड वैक्सिन डोज वो भी एक साल से कम समय में है यह आकणों के हिसाब से बहुत बड़ी संख्या है दुनिया के जादातर बड़े बड़े देशों के लिए भी यह किसी आश्चिर्य से कम नहीं है लेकिन भारत के लिए एक सो तीस करोड देश्वास्यों के सामर्थ का प्रतीक है भारत के लिए यह एक नई इच्छा शक्ति का प्रतीक है जो औसंभव को संभव करने के लिए कुछ भी कर गुजरने का हौसला रखती है भारत के लिए यह प्रतीक है आत्म विस्वास का यह प्रतीक है आत्म अंदिर्भरता का ये प्रतीक है आत्म गवरव का। मैं आज इस आउसर पर सभी देश वास्यों को बधाई देता हूं। कदलने वाला कोरोना वाइरस है। आज एक बार फिर दुनिया कोरोना के नए ओमिक्रोन वेरियंड का सामना कर रही है। हमारे लिए बहुत महत्वण हो जाता है। आज भारत की वयस्क जनसिंख्या में से 90 प्रतिशत से ज़्यादा लोगों को वैक्सिन की एक डोज लग चुकी है। सिर्फ पांच दिन के भीतर ही डेड़ करोर से ज़्यादा बच्चों को भी वैक्सिन की डोज लगाई जा चुकी है। ये उपलब्दी पूरे देश की है, हर सरकार की है। मैं विशेश रुप से इस उपलब्दी के लिए देश के वैज्यानिकों का, वैक्सिन मैनिफेक्चरर्स का, हमारे हेल्ज सेक्टर से जुड़े सात्यों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। सबके प्रयासों से ही देश ने उस संकल्प को सीखर तक पहुँचाया है, जिसकी सुरुवात हमने सुन्य से की थी। साथियों, सो साल की सबसे बड़ी महामारी से, मुकाबले में सबका प्रयास की भावना ही देश को मजबूती दे रही है। कोविड से लड़ने के लिए बेसिक और क्रेटिकल इंफ्रसक्टर के निर्मान से लेकर दुनिया के सबसे बड़े, सबसे तेज मुप्त टिका करना भ्यान तक ये ताकत आज हर तरब दिख रही है। इतनी बहुगोलिक, आर्थिक और सामाजिक विविदताओं वाले हमारे देश में, टेस्टिंग से लेकर टिका करन का इतना बड़ा इंफ्रसक्टर, दिस तेजी से के साथ हमने विक्सित किया है, वो पूरी दुनिया के लिए एक उदाहरन बन रहा है। साथियों, अंधेरा जितना घना होता है, प्रकाश का महत्वा उतना ही जादा होता है। चुनवतियां जितनी बड़ी होती हैं, होसला उतना ही महत्वपुन हो जाता है। और लड़ाई जितनी कठीन हो, अस्त्र सस्त्र उतने ही जरूरी हो जाते हैं। सरकार द्वारा अब तक पस्चिम बंगाल को भी कोरोना वैक्षिन की करीब करीब ग्यारा करोड डोस मुप्त मोहिया कराई जा चुकी है। बंगाल को डेज हजार से अधिक वेंटिलेटर, नव हजार से ज्यादा नए ऑक्सिजन सिलेंडर भी दिये गए हैं। 49 पिये से नए ऑक्सिजन प्लांट्स ने भी काम करना शुरू कर दिया है। ये कोरोना से मुकाबले में पस्चिम मंगाल के लोगों की मदद करेंगे। साथ को, चितरंजन नेशनल कैंसर इंस्टिटूट के केंपस में लगी, देश बंदू चितरंजन दाज जी और महर्चे सुसरुत की प्रतिमाये तो हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेना है। देश बंदू जी कहते थे, मैं इस देश में बार बार जन्म लेना चाहता हूँ ताकि मैं इस देश के लिए जी सकूँ, इसके लिए काम कर सकूँ। महर्चे सुसरुत स्वास्त के इक्षेत्र में पूरातन भारतिय ज्यान के प्रतिमीम रहे। ऐसी प्रेनाओं से बीते वर्षों में देश वाचों के स्वास्त से जुड़े संपूर्ण समाधानों के लिए होलिस्टिक तरीके से काम हुआ है। सबका प्रयास की भावना से आज देश के हेल्थ इन्फरा को हेल्थ प्लानिंग को इंटिग्रेटेड करने का राष्टिय संकल्पों से जोड़े का काम तेजी से हो रहा है। हम हिल्थ सेक्टर में आज जो चुनोतियां हैं उनसे निपटने के साथ साथ भविष्यकों सुरक्षित बनाने के लिए निरंतर काम में जूटे हैं। वो वज़े हैं जो बिमारियों का कारण बनती हैं उन्हें दूर करने का प्रयास हो रहा है। बिमार होने की स्थिती में इलाज, सस्ता और सुलब वो इस पर हमारी सरकार का ध्यान है। और उसके साथ ही डॉक्टर और मेडिकल इंफ्रा की कैपसिटी का विस्तार करके स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाया जा रहा है। साथियों इसलिए अपने हेल्थ सेक्टर को ट्रांस्फोर्म करने के लिए देशाच, प्रिवेंटिव हेल्थ, एफोर्डेबल हेल्थ केर, सप्लाइ साइड इंटर्वेंशन और मिशन बोर्ड अभ्यानों को गति दे रहा है। प्रिवेंटिव हेल्थ केर को योग, आयरुवेथ, फीटिन या मुवमेंट, युनिवर्सल इम्मुनाइजेशन जैसे माध्यमों से पोसाइड किया जा रहा है। स्वच्छ भारत मिशन और हर गर्ल जल जैसी राष्टी योजनाओं से गाव और गरी परिवारों को अनेक बिमारियों से बचाने में मदद मिल रही है। आर्सेनिक और दूसरे चरणों से जो पानी प्रदूशित होता है देश के अनेक राज्यों में कैंसर का भी एक बड़ा कारण है। हर घर जल अभियान के से इसके द्वारा इस समस्यां के समाधान में बहुत मदद मिल रही है। साथियों लंबे समय तक हमारे हां गरीब और दिम्न मद्यमवर्ग स्वास्त सुविदावें से इसलिए बंचित रहें क्योंकि या तो इलाज सुलब ही नहीं था या बहुत महंगा था। गरीब अगर गंबीर बिमारी से ग्रसीद होता था तो इसके पास दो ही विकल्प थे। या तो वो कर दे अपना घर या जमीन बेचे या फिर इलाज का विचार ही टाल दे। कैंसर की बिमारी तो ऐसी हैं जिसका नाम सुनते ही गरीब और मद्यमवर्ग हिम्मत हारने लगता है। गरीब को इसी कुछुक्र, इसी चिंता से बहार निकालने के लिए देश, सस्ते और सुलब्ट के लिए निरंतर कदम उठा रहा है। बिते सालों में कैंसर के इलाज के लिए जरूरी दवाओं की किमत में काफी कमी की गई है। अभी मन्सुक बाइश का विस्तार से बता भी रहे थे। पस्टिम मंगाल जहीत पुरे देश में जो आठ हजार से जादा जन आउसदी केंदर स्थापित किये गए हैं। उनमें बहुत सस्ते दाम पर दवाईयां और सर्जिकल सामान दिये जा रहे हैं। इन स्टोर्स पर कैंसर की भी पचास से अधिक दवाईयां बहुत कम किमत पर उपलब्द हैं। कैंसर की सस्ती दवाओं को उपलब्द कराने के लिए विशेश अमरित स्टोर भी देश भर में चल रहे हैं। सरकार का यही सिवाभाव यही संवेदन सिल्टा गरीबों को सस्ता इलाज सुनिश्चित करने में मदद कर रहा है। सरकार ने पांसो से ज़्यादा दवाईयों की जो कीमत नियंत्रित की हैं वो भी मरीजों के हर साल तीन हजार करोर रुपे से भी ज़्यादा रकाम बचा रही हैं। नागरीकों के पैसे बच रहे हैं। कोरोनरी स्ट्रेंट्स की कीमत तो फिस्ट किये जाने की वज़े से हाट के मरीजों के हर साल चार हजार पांसो करोड रुपे से ज़्यादा बच रहे हैं। सरकार ने नी इंप्लांट्स की कीमत कम करने का जो निर्ने किया उसका विशेस लाब हमारे सीनियर सिटीजन्स को हमारे बुजूर्ग माता और बहनों को पुर्शों को उसका लाब हुआ है। इस वज़र से बुजूर्ग मरीजों से पंद्रा सो करोड रुपया हर वर्ष बच रहे हैं। सरकार जो प्रधान मंत्री नेशनल डायलिसिस प्रोग्रेम चला रही है। उसकी मदद से बारा लाग गरीब मरीजों को मुप्त डायलिसिक की सुविदा मिली है। इस से भी उनके पान सो बीस करोड रुपय से भी जादा रकम उनकी बचचत हुई है। साथियों आईश्मान भारत योजना आज एफ़र्डेवल और इंक्लूजीव हेल्थ केर के में। पीएम जय के तहट देश भर में दो करोड साथ लाग से जादा मरीज अस्पताव में अपना मुप्त इलाज करा चुके हैं। अनुमान है कि अगर ये योजना नहीं होती, तो इनी मरीजों के अपने इलाज पर 50 से 60 हजार करोड रुपे खर्च करने पड़ते हैं। साथियों, आईशमान भारत का लाप 17 लाज से जादा कैंसर के मरीजों को भी हुआ है। चाहे कीमो थरेपी हो, रेडियो थरेपी हो या फिर सरजरी, इन मरीजों को अस्पताल में हर सुविदा मुप्त मिली हैं। कलपना कीजिए, सरकार के ये प्रयास नहीं होते, तो कितने गरीबों का जीवन संकट में फस जाता, या कितने परिवार कर्ज के कुछ चक्र में फस जाते हैं। साथियों, आईश्मान भारत सिर्फ मुप्त इलाज का माध्यमबर नहीं हैं, बलकि अर्ली डिटेक्शन्स, अर्ली ट्रिक्मेंट इसमें भी बहुत कारगर सिद्ध हो रही है। ये कैंसर जैसी सभी गंबीर बिमारियों के लिए बहुत आवशक हैं। वरना हमारे यहां तो जादातर मामलों में कैंसर का पता लास्टेज में ही चलता था जब बिमारी इलाज हो जाती थी। इसी समस्यां को दूर करने के लिए तीस वर्थ से अधिक आयू के साथियों में डाइबिटिज, हाईपर्टेंशन और कैंसर की स्क्रीनिंग पर बल दिया जा रहा है। आईश्मान भारत योजना के तहट गाउं गाउं में बन रहे हजारों हेल्थ और वेलनेस सेंटर इसमें आज बहुत उप्योगी सिद्ध हो रहे हैं। मंगाल में भी ऐसे पाँच हजार से जादा हिल्थ और वेलनेस सेंटर बनाए गए हैं। देज भर में लगभग 15 करोर लोगों को औरल, ब्रेश्ट और सर्वाइकल कैंसर के लिए स्क्रीन किया जा चुका है। स्क्रीनिंग के बाद जिन में लक्षन दिखते हैं, उनके इलाज के लिए गाउं के स्तर पर ही हजारों स्वास्त कर्मियों को विशेज रुप से ट्रेन भी किया गया है। सातियों, एक और बहुत बड़ी समस्या हमारे हेल्थ सेक्टर की रही हैं, डिमांड और सप्लाई में बहुत बड़ा गैप। डॉक्टर और दूसरे हेल्थ प्रोफेशनल्स हो या फिर हेल्थ इंफ्रासेक्टर डिमांड और सप्लाई के इस गैप को भरने के लिए भी देश में आज मिशन मोड पर काम हो रहा है। साल 2014 तक देश में अंडर ग्रेजियोट और पोस्ट ग्रेजियोट सीटों के संख्या नब्य हजार के आसपास थी। पिछले साथ सालों में इनमें साथ हजार नई सीटे जोड़ी गई हैं। साल 2014 में हमारे यहां सिर्फ 6 एम्स होते थे आदेश 22 एम्स के ससक्त नेटवर के तरफ बढ़ रहा है। भारत के हर जीले में कम से कम एक मेडिकल कॉलेज जरूर हो इसके लिए काम किया जा रहा है। इन सभी संस्थानों में कैंसर जैसी गंबीर भीमारियों के इलाज की सुविदाएं जोड़ी जा रही है। देश में कैंसर केर इंफ्रास्ट्रक्टर को मजबूत करने के लिए 19 स्टेट कैंसर इंस्टिटूट्स और 20 टर्सरी कैर कैंसर सेंटर्स भी स्विक्रूत किये गए हैं। तीज से अधिक संस्थानों पर देजी से काम चल रहा है। पस्चिम मंगाल में भी कोलकता, मुर्शेदावार, दवर्दमान के मेडिकल कॉलेज में अब कैंसर से मरीजों का इलाज और आसानी से हो जाएगा। हमारे आरोगी मंत्री मंसुख भायनी इसका विस्तार से वर्णन भी किया है। इन सारे प्रयासों का एक बहुत बड़ा प्रभाव हमारे देश में डॉक्टरों की उपलब्दता पर पड़ेगा। जितने डॉक्टर देश में पिछले सत्तर वर्षों में बने उतने डॉक्टर देश में अब अगले दस वर्षों में बनने जा रहे है। साथियों, पिछले वर्ष देश में जो दो बड़े राष्ट्री अभ्यान शुरू किये गए हैं, वो भी भारत के हेल्थ सेक्टर को आधुनिक स्वरूप देने में बहुत मदद करेंगे। आईश्मान भारत, डिजिटल हेल्थ मिशन इलाज में देश वाच्यों की सहलियत बढ़ाएगा। इस खर्ट से भी नागरीकों को मुक्ति मिल पाएगी। इसी तरह आईश्मान भारत इंफ्रस्रेक्टर मिशन से क्रिटिकल हेल्थ केर से जुड़ा मेडिकल इंफ्रस्रेक्टर बड़े शहरों के साथ साथ अब जीला और ब्लॉक्स तरपर भी सुलब होगा। इस योजना के तहट पस्चिम मंगाल को भी पाँच वर्स में डाई हजार करोड रुपे से अधिक की मदद मिलनी सुनिश्चित हुई है। इससे पूरे राज में सैंकडो हेल्थ सब सेंटर्स बनेंगे। लगबग एक हजार सहरी हेल्थ और वेलनेस सेंटर ऑपरेशनल होंगे। दरजनो डिस्टिक इंटिग्रेटेड पब्लिक हिल्थ लेज़ बनेगी। और जिलास पतालों में सैंकडो क्रिटिकल कैर बेट्स की नई क्यप्रिसिटी तयार होगी। ऐसे प्रयासों से हम भविष्य में कोरोना जैसी महामारी से और बहतर तरीके से निपट पाएंगे। भारत को स्वस्त और समर्थ बनाने का यह अभियान ऐसे ही जारी रहेगा। मेरा सभी नागरिकों से फिर आगर हैं कि सतर्क रहे सभी जरूरी सावधानियां बरते हैं। मैं फिर एक बार इस कारक्यम में उपस्तित हर किसी का रुदय से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। आप सबको अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।